नमस्कार, स्वागत है आपका स्वाद अनुसार पे, एस्पी है दई वाला चिकन, तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है दई वाला चिकन, अब हम आपने गैस शुरू करते हैं, अब हम डालेंगे तेल, आप तेल भी डाल सकते हो, घी भी डाल सकते हो, अब हमारा तेल गरम हो रहा है और जैसे ही तेल गरम होगा हम सबसे पहले डालेंगे जीरा, अब हम डालेंगे तेज पता, अब जाएगी इसमें काली मिर्ची थोड़ी सी, एक टी स्पून चार पांच लॉंग और अब हम इसमें डालेंगे अध्रक लस्तन का मसाला यह है थ्री तू थ्री एन आ हाफ ही टेबल स्पूल अध्रक लस्तन को अच्छे से पकाना है अध्रक लस्तन बिल्कुल भी कच्छा नहीं रहना चाहिए अब हम इसे डालेंगे तीन कटे हुए लंबे प्यास और इसे हम अच्छे से फिला लेंगे अब हम डालेंगे इसमें एक चमच नमक अब हम डालेंगे इसमें कटी हुई तीन बारी हरी मिर्चे अभी मिर्ची आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं अगर आपको ज्यादा स्पाइसी चाहिए तो आप ज्यादा मिर्चे भी डाल सकते हैं अब इसमें हम डालेंगे तीन टमाटर बारी कटे हुई और उसी के साथ हम डाल देंगे एक चमच लाल मिर्च पाउडर हम इसे अच्छे से हिला लेंगे प्यास को हमने लाल नहीं करना हलका सा पकाना है गुलाबी रम तक भी नहीं लाना ठाली पकाना है अब हम अपनी गैस की आज थोड़ी आज से कर देते हैं जब तक यह मसाला नहीं थोड़ा पकता जब तक हमारा मसाला होता है हम अपना चिकन मैदे में कोट कर लेते हैं और हम इसे डायरेक्ली ही पैन में डाल देंगे अब हम अपना चिकन अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको थोड़ी आस्ते आंच पे ही रहने देंगे ताके मैदा अच्छे से भून जाए अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो चिकन का मसाला है वो पूरी तरह चिकन के उपर लेप गया है और जो हमने मैदा लगाया था चिकन को वो भी अच्छे से भूना गया है अब इसमें हम डालेंगे आदा चमच नमक और इसमें जाएगा अब करीबन 200 ग्राम दई यह दई वाला चिकन है इसमें दई की मातरा जादा रहेगी इसे अच्छे से हिला लेंगे पूरी तरह मिक्स कर लेंगे इसको अच्छा उबाला आ गया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कोतमीर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी अब हमने इसमें दो कप पानी डाल दिया है और अब हम अपने चिकन को ढख देंगे 20-25 मिनिट के लिए वह आस्ते आंच पे होता रहेगा बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे कि हमारा चिकन गला है के नहीं अब हम देखते हैं कि हमारा चिकन गला है के नहीं चिकन की शकल तो बहुत अच्छी है हमारा चिकन अच्छे से गल गया है अब लास्ट में हम देंगे थोड़ी सी फिनिशिंग इसको, इसमें डालेंगे हम एक चमच धनिया पाउडर, देख चमच जीरा पाउडर, इसे अच्छे से हिला देंगे फिर हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी, थोड़ा सा कोट मीर, दिश कम्प्लीट करने के लिए लास्ट में जाएगा आधा चमच घरम मसाला, खुश्बू अच्छी है, शकल अच्छी है, और यह बहुत ही जाइकेदार है, अब हमारा दईवाला चिकन बिल्कुल तयार है और आब हम इसे सर्फ करते हैं, यह रहा हमारा दईवाला चिकन एकदम तयार, स्वार्दिष्ट और जाइकेदार, जरूर बनाएए और हमें लिखिया आपकी रेसिपी कैसे बनी, और सब्सक्राइब करना ना भूलिए हमारे चैनल को स्वाध अनुसार, तिल नेक्स टाइम, गुडबाए. जरूर झाझेदार, स्वार आपकादर, जरूर तिल आपकेदार, स्वार्दिधार, जरूर तिल नेक्स टाइम, टाजुआ हमारे चैनल को स्वाध रेसिपी कैसे बनाएब वार्वास्पादर,